नमस्कार, मैं हूँ Kumar Gajendra. JANPATH on the spot में आपका स्वागत है। हमारे एक दूसरे social media platform podcast with Kumar Gajendra में भी आपका स्वागत है। अब बात करते हैं दिल्ली के चुनाव की। दिल्ली के अंदर चुनाव पूरी तरीके से गर्मा चुका है। आम आदमी पार्टी ने ऐसे शुरू कर दिया है कैंपेन कि जितनी कंट्रोवर्सी क्रिएट कर सकते हैं उतनी की जाए। तो पिछले दिनों जब से नई दिल्ली से भारतीय जनता पार्टी ने बांसुरी स्वराज को उतारा है, तब से जो आम आदमी पार्टी की जो अटैकिंग जो एक तरीका है उनका, वो उस पर बांसुरी स्वराज पर अटैकिंग मोड में आ चुके हैं। लेकिन इस सारे विवाद और विरोध के बावजूद आम आदमी पार्टी ये भूल गई है कि आखिर जिसको चुनाव में उतारा है, बहुत बड़ा चेहरा है वो एक बात, दूसरा बहुत युवा चेहरा है वो दूसरी बात, तीसरा वो कमल के फूल जैसा खिला हुआ चेहरा है और किसी भी वाद विवाद को प्रतिकारिक तरीके से उसका जवाब देना उसका प्रोफेशन है। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं बांसुरी स्वराज। आम आदमी पार्टी के सोमनाथ भारती उनके आगे कहीं नहीं ठहरे। सोमनाथ भारती का कोई वजूद नहीं है, कोई एक कहा जाए कि मतलब कहाँ बांसुरी स्वराज, कहाँ सोमनाथ भारती, उन्हें आत्महत्या करने जैसी एक तरीके से पॉलिटिकली सुसाइड का मामला है ये बनता है ये कि जिस तरीके से उन्हें बांसुरी स्वराज के अगेंस्ट उतारा है। लेकिन जो आम आदमी पार्टी कई बार विरोध इस तरीके से करती है कि जो विरोध है वो आम आदमी पार्टी के ही अगेंस्ट जा रहा होता है। अब विरोध यह है कि आम आदमी पार्टी जिसमें 900 छेद हो वो छलनी दूसरों पर आरोप इस तरीके से लगा रही है, जो खुद भ्रष्टाचार के आरोपों से घिरे हुए लोग हैं, जिनके दो दो तीन तीन मंत्री तिहाड़ जेल के अंदर पड़े हुए हैं, कभी कोई वाटर बोतल मांग रहा है, कभी पौष्टिक आहार मांग रहा है। आम आदमी थे ये, जेल से हटके इन्हें खाना चाहिए, जेल से हटके इन्हें पानी चाहिए। तो जो लोग जेल में रह रहे थे वो लोगों का क्या था, उन लोगों को आपने ऐसी सुविधाएँ क्यों नहीं दी जो आपको दी जाए। हालाँकि कोर्ट ने इसमें बिल्कुल बहुत स्पष्ट कर दिया है कि आपको किसी भी रूप से कोई विशेष सुविधाएँ नहीं दी जा, दी जा सकती हैं और जेल मैनुअल के हिसाब से ही आपको खाना पानी दिया जाएगा। लेकिन बड़ी बात फिर से आते हैं, जो सोमनाथ भारती हैं शुरू से ही बांसुरी स्वराज पर हमला करते हुए ललित मोदी जैसे मामलों को उठा रहे हैं।
आतिशी मार्लेना ने भी इस प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहा कि देखिए देशद्रोही हैं, इस तरीके से जो भागा था उसका केस लड़ रही थी सोमनाथ भारती। और इस विरोध के बीच सोमनाथ भारती ये बात भूल गए कि वो खुद भी वकील अपने आप को कहते हैं, यानी कि वकील। आखिर हमारे लोकतंत्र के अंदर एक वकील का पेशा क्या है? बड़ी बात है। लोकतंत्र में जो भारत एक लोकतंत्र है, यहाँ पर आतंकवादियों को भी वकील दिए जाते हैं और वकील बाकायदा उनका केस लड़ते हैं। हमारे यहाँ पर निर्भया जैसे मामलों में भी जो विक्टिम पक्ष है और जो पीड़ित पक्ष है और जो आरोपी पक्ष है, दोनों के साथ वकील खड़े। वकील का प्रोफेशन ही है। लेकिन सोमनाथ भारती जैसे जो वकील हैं, वो राजनीति में आने के बाद अपने प्रोफेशन को कहीं ना कहीं पीछे छोड़ चुके हो। तो आज जिस तरीके से लगातार वो हमला कर रहे हैं बांसुरी स्वराज पर, आज जब बांसुरी स्वराज ने इस बात का जवाब दिया तो सोमनाथ भारती ने पूरी आम आदमी पार्टी को धो डाला। जैसी उम्मीद की जा, जा रही थी। और बांसुरी स्वराज लगातार इस मामले पर कुछ बोल नहीं रही थी, चुप थी। हालांकि वो बहुत अच्छी प्रखर वक्ता हैं और बहुत अच्छे जवाब देती हैं, बहुत बड़ी वकील हैं, बहुत बड़े, उनकी माता सुषमा स्वराज को कौन नहीं जानता है, स्वर्गीय सुषमा स्वराज को। तो ये सारी चीजें होने के बावजूद बांसुरी स्वराज काफी समय से इस मसले पर चुप थी, लेकिन आज जब उन्होंने ये चुप्पी तोड़ी तो एक तरीके से देखा जाए तो उन्होंने धज्जियां उड़ाकर रख दी सोमनाथ भारती की और आम आदमी पार्टी। जरा एक बार सुनिए कि बांसुरी स्वराज ने क्या कहा और किस तरीके से पूरी आम आदमी पार्टी को बैकफुट पर धकेल दिया।
सोमनाथ जी एक वकील हैं, शायद पूरी रिसर्च करके तथ्य पढ़कर आते होंगे, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। 12 अगस्त 2015 को, यानी 8 साल पहले, मेरी माता श्रीमती सुषमा स्वराज जी ने ये विषय संसद में उठाया था। मेरा आग्रह सोमनाथ जी से कि वो वीडियो देख लीजिए, आपका ज्ञानवर्धन हो जाएगा। पर मैं उनसे एक बात पूछना चाहती हूँ, क्या बात मेरी उम्मीदवारी से इतना बौखला गए? मैं तो जनता के बीच में पहुंच चुकी, आप अभी भी प्रेस कॉन्फ्रेंस ही कर रहे हैं।
आपने सुना होगा कि किस तरीके से बांसुरी स्वराज ने कहा कि ये जो मसला है इस पर लोकसभा के अंदर पूरी तरीके से 2015 में उनकी माता स्वर्गीय सुषमा स्वराज ने पूरा एक वक्तव्य दिया था। इसके अलावा उन्होंने ये भी कहा कि मुझसे सवाल करने से पहले जो आम आदमी पार्टी के सोमनाथ भारती हैं उन्हें शायद पढ़ लेना चाहिए था कि लोकतंत्र में आखिर किस तरीके की जो पूरा स्ट्रक्चर है वो बनाया गया है वकील वकीलों के लिए, एडवोकेट्स के लिए। और एडवोकेट का काम ही ये होता है कि जो उनके, उनकी पार्टी है वो कोई भी क्यों ना हो, जब एडवोकेट अदालत के अंदर खड़ा है तो उसे उसका पक्ष से लड़ना पड़ेगा। हमारे यहाँ आतंकवादियों को पकड़ा जाता है, उनके भी केस लड़े जाते हैं, उनके लिए भी वकील खड़े होते हैं। इसका मतलब ये तो नहीं है, कहीं पर भी नहीं है कि वकील जो है वो देशद्रोही हो गया। लेकिन आम आदमी पार्टी के जो सोमनाथ भारती हैं वो लगातार इस तरीके की बातों को उठाकर एक तरीके से जनता में भ्रम फैलाने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन अब जो बांसुरी स्वराज हैं उन्होंने बहुत आक्रामक तरीके से और बहुत ही सुलझे हुए तरीके से सीधे सीधे सोमनाथ भारती और आम आदमी पार्टी को यह बता दिया कि वो एक वकील का फर्ज निभा रही थी, उनकी वो ड्यूटी थी जिसे वो अपनी ड्यूटी को पूरी तरीके से निभा रही थी और ये उनका काम था, ये उनका प्रोफेशन था। ललित मोदी कौन है, इससे उन्हें क्या लेना देना है। उनको जो काम मिला, उनको जो काम दिया गया बाय प्रोफेशन, ये उनकी जिम्मेदारी बनती थी कि उनका, उसका वकील जो है उनका केस लड़े। अब सोमनाथ भारती अपने ही प्रोफेशन को भूलकर, अपने ही प्रोफेशन पे सवाल खड़े कराकर इस तरीके के हमले कर रहे थे। तो आज बांसुरी स्वराज ने बहुत आक्रामक तरीके से जिस तरीके से उन्हें जवाब दिया, उन्होंने ये भी बता दिया सीधे सीधे कि मुझे नहीं पता मैं कौन हूं, लेकिन मैं कमल का फूल हूं और कमल का फूल हूं तो सचमुच दिखाई देगा। उन्होंने ये भी कहा कि आप अभी तक यहीं क्यों अटके हुए हैं, जनता के बीच में आइए, प्रेस कॉन्फ्रेंस से क्या काम चलेगा। बहुत हल्के कैंडिडेट के रूप में सोमनाथ भारती दिखाई दे रहे हैं बांसुरी स्वराज। हम आपको यह भी बता चुके हैं कि भारतीय जनता पार्टी ने दिल्ली के अंदर थर्ड जनरेशन लॉन्च कर दी है। Third generation in the sense कि 2025 में दिल्ली विधानसभा के चुनाव होने हैं और 2025 के विधानसभा चुनाव की पूरी तरीके से तैयारी करी की गई है भारतीय जनता पार्टी की तरफ से, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और अमित शाह की तरफ से। और इसी का जो 2025 के दिल्ली विधानसभा चुनावों का फेस है बांसुरी स्वराज। बांसुरी स्वराज को ऐसे ही आगे नहीं किया गया है, पूरे तरीके से पहले प्रवक्ता बनाया गया, फिर उनको लाया गया पार्टी में, फिर पार्टी में लाने के बाद उनसे सारी चीजें, सारा काम दिखाया गया, प्रवक्ता के तौर पे उनकी परीक्षा ली गई और अब उन्हें नई दिल्ली के से सीट से उतारा गया लोकसभा चुनाव के अंदर। लेकिन लोकसभा चुनाव में उनको लाना उनकी राजनीतिक एक तरीके से ट्रेनिंग है। 2025 में भारतीय जनता पार्टी की तरफ से बांसुरी स्वराज को सीएम फेस बनाया गया है और यही सीएम फेस टक्कर देगा आम आदमी पार्टी को, क्योंकि आम आदमी पार्टी के पास कुल मिला के दो बातें जो भारतीय जनता पार्टी और जो राजनीतिक जो गलियारे हैं उनमें जिसकी चर्चा है, आम आदमी पार्टी के पास दो बातें हैं सिर्फ। उनमें से एक जो बात है वो है मुफ्तखोरी, फ्री की रेवड़ियाँ, मुफ्त की रेवड़ियाँ। सिर्फ उनके पास मुफ्त मुफ्त फ्री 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 के अलावा कोई सौदा नहीं है। अगर इस आम आदमी पार्टी के बीच से ये फ्री का सौदा हटा दिया जाए, अगर कल सुप्रीम कोर्ट, माननीय सुप्रीम कोर्ट अगर इस पर प्रतिबंध लगा दे कि आप मुफ्त का जो दिल्ली का जो टैक्स पेयर है उसके पैसे को मुफ्त में ऐसे नहीं उड़ा सकते अपनी राजनीतिक आकांक्षाओं के लिए, तो कल अरविंद kejriwal को चार वोट दिल्ली में नहीं पड़ने वाले। दूसरी बात, आम आदमी पार्टी के पास अगर चेहरे के नाम पे कोई है तो वो खुद अरविंद kejriwal है। लेकिन अगर अरविंद kejriwal के चेहरे को हटा दिया जाए तो आज भी आम आदमी पार्टी का कोई वजूद नहीं। तो ये जो दोनों बातें हैं ये किसी भी तरीके से भारतीय जनता पार्टी को उल्टा और मजबूती देती है, क्योंकि जो अरविंद kejriwal का चेहरा है वो बहुत दागदार हो चुका है। भ्रष्टाचार के इतने बड़े-बड़े आरोप है कि कोई प्लास्टिक सर्जरी उस, उन दागों को हटा नहीं सकती है। अरविंद kejriwal के पास सीधे-सीधे शीश महल का दाग तो सीधे-सीधे है, जिसको अरविंद kejriwal नकार नहीं सकते। और चुनावी जो, आ, कोविड जो काल था जिसमें पूरी दुनिया बंद थी, पूरी दिल्ली बंद थी, पूरा देश बंद था, लॉकडाउन की स्थिति थी, उस टाइम पर 171 करोड़ रुपए का जो अजय माकन आरोप लगाते हैं, 171 करोड़ रुपए का शीश महल बनाकर खड़ा किया और उसमें अरविंद kejriwal रह रहे हैं, इतनी बेशर्मी से रह रहे हैं जिसका जवाब नहीं है। दूसरी बात, शराब घोटाले का बड़ा आरोप है अरविंद kejriwal के पास, ईडी के मोस्ट वांटेड है और ईडी उन्हें जल्दी ही दबोचने वाली है। तो यह भी एक बड़ा फैक्टर है। मुफ्त की रेवड़ियाँ से जिस तरीके से उन्होंने राजनीति करनी शुरू की, हर खजाने को खोल के हर चीज मुफ्त में बांटने की कोशिश की जा रही है। दिल्ली के अंदर कोई डेवलपमेंट नहीं हुआ है, दिल्ली पूरी तरीके से डेवलपमेंट विहीन है। यमुना के ऊपर पिछले 10 सालों के दौरान जबकि दो पुल बनने चाहिए थे, 10 सालों में यमुना के ऊपर एक पुल नहीं बनाया गया, जिस वजह से जहाँ से यमुना पार का ट्रैफिक गुजरता है आने और जाने के लिए भारी जाम की स्थिति है। मुकरबा चौक जो आउटर दिल्ली को जोड़ता है और वहाँ से पंजाब की तरफ ट्रैफिक निकलता है, हरियाणा पंजाब की तरफ, पूरी तरीके से तहस नहस हो चुका है और वहाँ पर एक घंटे का जाम है। इसके अलावा दिल्ली में मजनू का टीला लीजिए, यहाँ पर भी एक घंटे का जाम है, जिसको शीला दीक्षित ने कभी इस पूरे गलिया-, गलियारे को सिग्नल फ्री रोड बनाया था।
नांगलोई से आईएसबीटी तक 15 मिनट का ये कॉरिडोर बनाया गया था, लेकिन आज बहुत बुरी हालत है क्योंकि कोई डेवलपमेंट नहीं हुआ है। इसके अलावा एलजी ने अभी दो दिन पहले ही जो पोस्ट किए कई कॉलोनी के, संगम विहार, बुराड़ी, कई जगहों के, बहुत बुरी स्थिति। तो ये जो डेवलपमेंट कुछ नहीं हुआ, फ्री की रेवड़ियां, मुफ्त की रेवड़ियां बांटने के ऊपर जो राजनीति की जा रही है, बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है दिल्ली में, क्योंकि दिल्ली के टैक्स पेयर का पैसा है, वो अरविंद kejriwal एंड कंपनी का पैसा नहीं है। लेकिन बहरहाल हमारी जो माननीय उच्चतम न्यायालय वो मौन है इस, इस विषय पर, वो कोई इसमें दे नहीं रहे हैं कोई डिसीजन, किसी तरीके का हस्तक्षेप नहीं कर रहे हैं, इसलिए लगातार अरविंद kejriwal हर चीज मुफ्त की बांट रहे हैं। अब आप ये देखिए, आज जिस तरीके से बांसुरी स्वराज ने सोमनाथ भारती को धोया है, आप सोचिए, एक वकील का कर्तव्य याद दिला दिया है उनको, उन्हें बताया कि आप सिर्फ प्रेस कॉन्फ्रेंस के नेता बनने की कुछ बजाय आप जनता के बीच आने के नेता बनिए। आप आ ही नहीं रहे हैं, जनता आपको बताएगी आप क्या चाहते हैं, कैसे आपको रिस्पॉन्स मिलेगा। तो ये बात बिल्कुल परफेक्ट है कि आम आदमी पार्टी को लोकसभा में उड़ा के रख दिया जाएगा बीजेपी द्वारा, और ये जो सबसे बड़ा चेहरा बन के उभरेगा वो बांसुरी स्वराज हैं, जो कि 2025 के सीएम फेस का सीएम फेस हैं और मुख्यमंत्री के लिए उनको थर्ड जनरेशन में लॉन्च किया गया भारतीय जनता पार्टी की तरफ। अगर आपको हमारी खबर अच्छी लगी हो तो आप इसे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर कीजिएगा। कमेंट्स बॉक्स में अपनी राय जरूर लिखिएगा, इससे हमें ऊर्जा मिलती है। जय हिंद, जय भारत।